अस्सलामुअलैकुम, मैं पीस बी अपॉन you. आप देख रहे हैं Deonar Diaries और एक मैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट अपडेट लेकर आपके सामने हाजिर हूँ। आप जानते होंगे कि इससे पहले मैंने आपको एक बहुत ही इम्पोर्टेंट अपडेट दी थी कि deonar Mandi इस साल नहीं खुलेगी, लेकिन अभी आप देख रहे होंगे कि बहुत से वीडियोस अपलोड हुए हैं यूट्यूब पे, जिस पे कुछ व्लॉगर्स जो है बता रहे हैं कि मंडी खुल गई है। तो मंडी खुली है या नहीं, या खुलेगी या नहीं, मैं आपको ऑथेंटिक चीज़ बताऊंगा और इसका एविडेंस भी मैं आपको पेश करूंगा, ना कि कहीं सुनी बात। आ, तो वीडियो पूरी देखिए, मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि मंडी खुलेगी या नहीं। तो लोग वीडियोस बना रहे हैं और उसमें मेंशन कर रहे हैं कि मंडी खुल गई, सेकेंड जून से, सेकेंड जुलाई या थर्ड जुलाई से मंडी खुल जाएगी। तो सच्चाई क्या है? तो सच्चाई मैं बताता हूँ दोस्तों, जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में कहा था कि मंडी नहीं खुलेगी, लेकिन जो कट्टू माल की मंडी होती है, जो एवरी ट्यूसडे और सैटरडे लगती थी देवनार में, वो मंडी अगस्त में या जुलाई में खुल जाएगी। तो एक्चुअल में ये Latest Update, अपडेट है deonar Mandi की कि अभी कट्टू माल की जो मंडी है वो खुलेगी सेकेंड और थर्ड जुलाई से। तो कुछ लोग इस तरह से वीडियो बना रहे हैं कि मंडी खुलेगी और लोगों को ये लग रहा है कि बकरा ईद के लिए मंडी खुलेगी। तो ये अभी जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये ऑफिशियल लेटर है देवनार मुंबई की तरफ से, जिसमें इसके बारे में डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन है। माल तो कट्टू माल की मंडी खिलेगी खुलेगी, जिसके लिए कुछ गाइडलाइंस भी है जो मैं आपको बताता हूँ कि इस ऑफिशियल लेटर में क्या मेंशन हुआ है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ क्या कि क्या गाइडलाइन से मंडी खुल रही है। अभी मंडी जो खुल रही है तो ये गाइडलाइंस जो दी गई है उसमें मेंशन है कि कोई बकरे मंडी से बाहर खरीद के लेके नहीं जा सकता। तो जितने भी बकरे कटेंगे वो देवनार के स्लॉटर हाउस में ही कटेंगे। आप बाहर बकरे लेके कोई या ख़रीद और बेच नहीं हो सकता है। कोई भी अगर परचेस करता है तो उसको वो देवनार के स्लॉटर हाउस में ही बकरे कटवा के लेके जा सकते हैं। तो स्पेशली आप इससे ही समझ सकते हैं कि मंडी जो है ये कट्टू माल के लिए खुली है, कसाईयों के लिए खुली। और पर डे जो मंडी का अपडेट है सिर्फ 40 जो है ट्रक वो आ सकते हैं। ट्रक आपको रजिस्टर करना पड़ेगा, गाड़ी की डिटेल्स, बकरों की डिटेल्स आपको रजिस्टर करनी पड़ेगी। इसी तरह से सोशल डिस्टेंसिंग जो है वो आपको मेंटेन करना है। और गाइडलाइंस में ये भी मेंशन है कि अगर मंडी खुलने के बाद कुछ कोरोना केसेस पाए जाते हैं तो मंडी जो है फिर से बंद की जाएगी। तो कुछ लोग जो वीडियो बना रहे हैं और खाली ये मेंशन कर दे रहे हैं कि मंडी खुल गई है या मंडी खुलेगी, तो इससे ये नहीं होता है कि मंडी जो है देवनार में बकरा ईद के लिए खुली है। मंडी जो है कट्टू माल के लिए खुली है और वो भी स्पेशल गाइडलाइंस के साथ। तो ये सारी गाइडलाइन जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं वो मेंशन है। तो जैसा कि मैंने पहले वीडियो में भी कहा था कि मंडी जो है कट्टू माल के लिए खुलेगी, लेकिन कब खुलेगी पता नहीं, जुलाई में, अगस्त में, तो अभी भी कंफर्म नहीं है। तो रैंडम जो सो टू से इन्फॉर्मेशन यहाँ से हमको मिल गई, हमने बता दिया, उस पर ना जाए। और ये जो है एकदम Latest Update मैं आपको बता रहा हूँ विथ ऑथेंटिक प्रूफ के साथ। दोस्तों चाहता तो मैं भी ये हूँ और हम सब ये चाहते हैं कि मंडी जो है देवनार में कुर्बानी के लिए खुल जाए, लेकिन इस लेटर में स्पेसिफिकली ये मेंशन किया गया है कि सिर्फ़ और सिर्फ देवनार में कट्टू माल यानी कि बकरे जो है देवनार के स्लॉटर हाउस में कटने के लिए ही आप देवनार व्यापार जो व्यापारी जो है देवनार बकरे ले आ सकते हैं, वो भी चालीस गाड़ी पर डे। और इस साल स्पेसिफिकली ये लेटर में मैं फिर से बता रहा हूँ, मेंशन किया गया है कि इस साल जो है आ, कोई भी धार्मिक चीज़ों के लिए आप बकरे जो हो deonar Mandi के बाहर नहीं भेज सकते। तो इससे साफ स्पष्ट हो जाता है, क्लियर हो जाता है, क्लेरिफाई हो जाता है कि बहुत चांसेस कम है, point zero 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 one percent chances है कि बकरा ईद के लिए deonar Mandi खुलेगी। तो बहुत से लोगों ने वीडियो अपलोड कर दिया कि मंडी खुल गई है, तो अफवाहों पे ना जाए, ऑथेंटिक चीज़ों पे बिलीव करें। चाहता मैं भी हूँ कि मंडी खुल जाए, क्योंकि हमारा एक लगाव है deonar Mandi से, और ख़ास करके मैं हमारे चैनल जो कि Deonar Diaries है, वो स्पेसिफिकली मैंने ये बनाया था कि आपको इस साल जो है देवनार के बकरे दिखाऊं कुर्बानी के टाइम, जो एक से एक इंडिया की बेहतरीन ब्रीड्स के बकरे आते हैं। बट बहुत अफसोस बात है, लेकिन ज़रूरी भी है कोविड नाइन्टीन के चलते। और जो देवनार, जैसे मैंने आपको बताया कि कंस्ट्रक्शन जो है वो रुक गया था, कंस्ट्रक्शन रुक गया, बारिश का मौसम है, बाड़े सारे तोड़ दिए गए, कोविड नाइन्टीन की वजह से रिकंस्ट्रक्शन नहीं हुआ। उसके अलावा मुंबई में केसेस बहुत ज़्यादा है। ये सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मंडी जो है मैंने अपडेट दिया था कि नहीं खुलेगी, लेकिन फिर भी अल्लाह से उम्मीद है खुल गई तो अच्छी बात है, नहीं खुली तो इंशाल्लाह अगले साल ज़ोरों शोरों से मंडी खुलेगी और हम जाएंगे, विज़िट करेंगे और आपको एक से एक बकरे दिखाएंगे। पर ये साल जो है अफवाहों पे ना जाए और जो है ऑथेंटिक चीज़ें देखिए। तो बताइए वीडियो कैसा लगा, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।
तो।